तो दोस्तों, आपने YouTube पर टाइम लगाया, एक साल, दो साल, तीन साल मेहनत की और उसके बाद जब चैनल को भेजा मोनेटाइजेशन के लिए, वहां से लिखकर आया कि आपके चैनल पर आ गया है Reused content, हम आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपके चैनल पर आपकी वीडियो में सिग्निफिकेंट वैल्यू कुछ भी नहीं है, इसलिए हम आपके चैनल को नहीं मोनेटाइज करेंगे। आप अपने चैनल पर कुछ सिग्निफिकेंट वैल्यू के साथ चेंज करिए, उसके बाद आपके चैनल को मोनेटाइज करेंगे। जब इस तरीके से मैसेज आता है, इतना ज़्यादा बुरा लगता है, इतना ज़्यादा गुस्सा आता है और इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होता है यूट्यूब के ऊपर माइंड कि अब क्या करूं मैं। तो बिल्कुल चिंता मत करो, अगर आपके चैनल पर इस तरीके से कुछ भी हो गया है जो कि आपको नहीं पता था कि रीयूज्ड क्या होता है, सारी डिटेल से इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा और आपको समझ में भी आ जाएगा कि Reused content आखिर यूट्यूब पर आता कैसे है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रभाकर, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि नब्बे परसेंट लोग ऐसे हैं जो हमारे चैनल की वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं Reused content कैसे फाइंड करें। तो अभी मेरे पास है अपना मोबाइल, जो कि इस मोबाइल से मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखाने वाला हूँ कि फाइंड कैसे करते हैं, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने फाइंड कर रखा है एक channel S H anime star करके इनके चैनल का नाम है, और इनके चैनल पर तेरह हज़ार दो सौ सब्सक्राइबर हैं और इनका चैनल अभी भी मोनेटाइज नहीं है। इनके चैनल को मैंने कैसे फाइंड किया मैं आपको बता दूं। मेरे इंस्टाग्राम पर Reused content से लेकर बहुत ज़्यादा मैसेज आता है और मैं उनके सभी के रिप्लाई देने की कोशिश करता हूं। उन्हीं में से एक चैनल आपको फॉर एग्जांपल के लिए ये बता रहा हूं। यहां पर इस चैनल को मैंने ओपन किया। सबसे पहले जैसे ही आपके वीडियो या चैनल पर Reused content आ जाए या फिर यूट्यूब चैनल पर मोनेटाइजेशन के लिए भेजने वाले हो, तो सबसे पहला काम ये करना कि अपने वीडियो वाले सेगमेंट पे आना है। उसके बाद सॉर्ट बाय जहां पर लिखा हो वहां पर मोस्ट पॉपुलर वीडियो पर क्लिक करना है। मोस्ट पॉपुलर वीडियो पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी मोस्ट पॉपुलर वीडियो देखनी है। मैं इसलिए कह रहा हूं मोस्ट पॉपुलर वीडियो क्योंकि यूट्यूब के पास जब आप मोनेटाइजेशन में भेजते हैं अपने चैनल को, तो यूट्यूब आपके चैनल को जो आपके चैनल पर सबसे ज़्यादा व्यूज है उस वीडियो को देखता है, सबसे देर तक किस वीडियो को देखा गया उस वीडियो को देखता है, और सबसे नई वीडियो जो आपने डाली है, मतलब कि कल आपने जो मोनेटाइजेशन को भेजना है तो आज जो वीडियो आप अपलोड करोगे उस वीडियो को यूट्यूब आपके चेक करता है। और आपके चैनल पर थंबनेल, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, ये सारे टेक्स्ट को यूट्यूब चेक करता है आपके चैनल के वीडियो पर, ठीक है। तो इसलिए आपको बता रहा हूं Reused content फाइंड करने का सबसे बेस्ट तरीका आज तक किसी ने आपको नहीं बताया होगा, खासतौर पर मैंने भी अभी तक ये सारी बातें नहीं बताई होंगी इतनी सारी वीडियो में भी।
यहाँ पर जैसे ही मैंने इस पर ओपन कर रखा है, अब सॉर्ट बाय पर क्लिक कर लिया आपने, उसके बाद मोस्ट पॉपुलर वीडियो पर क्लिक कर लिया। अब यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ प्यार मोहब्बत हैप्पी लकी। अब ये वीडियो चल रही है, ठीक है, रियल वर्सेस कार्टून, यहाँ पर ये दिख रहा है, ठीक है। और S H anime star the cartoon world, इन्होंने इंट्रो अपना एक बना रखा है अच्छा सा, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर एक मिनट ग्यारह सेकंड की वीडियो है और यहाँ पर हैप्पी कार्टून और रियल। अब आप सोचो कि इन्होंने क्या किया है, इन्होंने सिर्फ इस वीडियो का एक कार्टून उठाया है, एक रियल पिक्चर उठाई है, एडिटिंग में टाइम लगाया है, लेकिन अपना कुछ वैल्यू इन्होंने नहीं दिया है। एडिटिंग सिर्फ इनकी है। यहाँ पर रियल और कार्टून के बारे में बताया कुछ भी नहीं, बोला कुछ भी नहीं। अगर ये इसके साथ वॉइस ओवर कर देते तो इनका चैनल मोनेटाइज हो जाता। यूट्यूब कहता है कुछ एजुकेशनल कमेंट्री कर दो या फिर वैल्यू अपनी कुछ क्रिएट कर दो, आपकी कुछ क्रिएटिविटी हो, थॉटफुल हो और फनी हो, तो अभी आपके चैनल को हम मोनेटाइज करेंगे। क्योंकि ये पॉलिसी जो ली गई है ये गूगल के सर्च कंसोल से ली गई है और वहां से इस पॉलिसी को देखने के बाद ही आपके चैनल को मोनेटाइज किया जाता है। तो अभी आपको यहां पर दिखा होगा कि इनके एक वीडियो को मैंने आपको दिखाया जिस पर Reused Content है। ये दूसरा वीडियो यहां पर मैं ओपन करता हूं, Honey Bunny real versus cartoon part two. अब इनके इस वीडियो पर भी वही सीन है, रियल और फेक, रियल और कार्टून, यही चीजें यहां पर दिखाई गई हैं जो कि आपको साइड में दिख ही रहा है। ये चीजें आपने देख ली। अब अगर मैं यहां पर फाइंड करूं आपको और दिखाने के लिए, तो मैं अगर आ, किसी और के चैनल को फाइंड करूं, यहां पर सदीक सैडनेस के चैनल को मैं ओपन कर लेता हूं। इनके चैनल को ओपन करने के बाद यहां पर मैं सदीक सैडनेस के चैनल को क्लिक करूंगा, उसके बाद वीडियो वाले सेगमेंट पे आऊंगा, सॉर्ट बाय पर क्लिक करूंगा, मोस्ट पॉपुलर वीडियो पर क्लिक करूंगा। अब इनके एक साल पहले एक वीडियो इन्होंने क्रिएट किया है, इस वीडियो पर आए हैं एक मिलियन से ज्यादा व्यूज। लेकिन यहां पर मैं इनके इस वीडियो को चलाता हूं, यहां पर देखो ये वीडियो है पच्चीस सेकंड की, पच्चीस सेकंड की वीडियो मतलब कि ये यूट्यूब पर शॉर्ट वीडियो हो और इस वीडियो का वॉच टाइम बिल्कुल भी काउंट नहीं होगा क्योंकि पब्लिक वॉच टाइम पच्चीस सेकंड का नहीं होता है। यूट्यूब ने बता दिया है कि अगर आपकी शॉर्ट वीडियो है तो उसका पब्लिक वॉच टाइम काउंट में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसको भी इन्हें करना होगा डिलीट, या फिर इन्हें डिलीट अगर नहीं करे तो प्राइवेट करना होगा, और जैसे ही ये प्राइवेट करेंगे इसका वॉच टाइम काउंट बिल्कुल नहीं होगा। तो दोस्तों यहां पर मैंने आपको दो चैनल का एग्जाम्पल सेट करके दिखाया है, राइट। अब आपको बताता हूं, अगर आपके चैनल पर Reused Content आ गया है, सबसे ज्यादा देर तक देखी गई हुई वीडियो, मतलब जिस वीडियो से सबसे ज्यादा वॉच टाइम आपको मिला है उस वीडियो को देख लेना। उस वीडियो पर किसी दूसरे का कंटेंट ना हो, कुछ भी ना हो, एक पैसे का कंटेंट नहीं होना चाहिए, एक मिनट का एक सेकंड का भी कंटेंट ना हो, और किसी का उस पर टाइटल चेंज करके मतलब दूसरे का ना हो, थंबनेल किसी दूसरे का ना हो और टैग डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा ना लिखा हो जो कि दूसरे से कॉपी करके पेस्ट कर दिया गया हो, ये ध्यान रखना। यही प्रोसेस पूरा अपने नई वाली वीडियो पर देना है और यही प्रोसेस पूरा अपने सबसे ज़्यादा व्यूज वाली वीडियो पर देना है। अगर आपके व्यूज एक लाख से ज़्यादा आ गए हैं और Reused content है तो उस वीडियो को डिलीट कर देना या फिर आप उस वीडियो को प्राइवेट कर देना। जब आप डिलीट या प्राइवेट कर दोगे आपके वॉच टाइम कम हो जाएंगे, लेकिन उस वॉच टाइम का कोई बेनिफिट नहीं है जिस वॉच टाइम से आपको मोनेटाइजेशन में दिक्कत हो रही हो। यहां पर आपको यह बताना चाहता हूं कि अगर आपके चैनल पर लगता है आपको कि Reused content है लेकिन आपका चैनल अभी तक एक भी बार यूट्यूब को नहीं भेजा गया है मोनेटाइजेशन के लिए, तो आप बेझिझक भेज देना। क्या पता यूट्यूब कभी-कभी आपके चैनल को मोनेटाइज भी कर देता है, जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा पहली बार में ही। अगर यूट्यूब जब बताता है कि Reused content है तभी आप Reused content के पंगे में पड़िए। अगर यूट्यूब ना बताता हो और आपका चैनल पहली बार जाना है मोनेटाइजेशन में तो बेझिझक भेज देना, जिससे कि आपका चैनल हो सकता है इन केस मोनेटाइज भी हो जाए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की इस वीडियो से आपने ये जरूर सीखा होगा कि Reused content अपने चैनल से एक मिनट में कैसे फाइंड करें और अपने चैनल को एक दिन में कैसे मोनेटाइज करवाएं। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है तो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके मैसेज जरूर कर देना। आपके मैसेज का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.